हेलो दोस्तों, मैं tarachand jangir मेरे इस YouTube channel SHREE GURUKUL CLASSES में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। हम पढ़ रहे हैं राजस्थान की लोक देवियां। कल हमने जीण माता और करणी माता के बारे में पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे आशापुरा माता। आशापुरा माता चौहानों एवं बीसा ब्राह्मणों की कुल देवी है। नाडोल एवं मोदरा में इनके मुख्य मंदिर है। नाडोल हमारे पाली जिले में आता है और मोदरा जालोर जिले में, ध्यान रखना हमको। अगला टॉपिक, इनकी पूजा करते समय महिलाएं घूंघट निकालती है। अगला टॉपिक, पूजा करने वाली महिलाएं हाथों में मेहंदी नहीं लगाती है। अगला माता हम पढ़ते हैं शीतला माता के बारे में। शीतला माता चाकसू जयपुर में इनका मुख्य मंदिर है। ध्यान में रखना हमको, इनका मुख्य मंदिर कहाँ पे है? चाकसू जयपुर में। इस मंदिर का निर्माण जयपुर के सवाई माधो सिंह ने करवाया था। ये एक मात्र ऐसी देवी है जिनकी खंडित प्रतिमा की पूजा की जाती है। चैत्र कृष्ण अष्टमी को यहाँ गधों का मेला बढ़ता है। शीतला माता का वाहन गधा एवं पुजारी कुमार होता है। चैत्र कृष्ण अष्टमी को इनको बासी भोजन का प्रसाद चढ़ाया जाता है। इन्हें चेचक की देवी भी कहते हैं। ध्यान में रखना हमको, चेचक की देवी किसको कहते हैं? शीतला माता को। बांझ स्त्रियां संतान प्राप्ति के लिए शीतला माता की पूजा करती है। तो हमारा इसमें मोस्ट क्वेश्चन बन जाता है कि बांझ स्त्रियां संतान प्राप्ति के लिए किस माता जी की पूजा करती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शीतला माता। ध्यान में रखना हमको, शीतला माता। अगला हम पढ़ते हैं त्रिपुर सुंदरी माता। इनका मंदिर तलवाड़ा बांसवाड़ा में है। इन्हें तुरतई माता भी कहा जाता है। लोहार जाति के लोग इन्हें अपनी इष्ट देवी मानते हैं। ये भी अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन जाता है हमारा कि लोहार जाति के लोग किस देवी को इष्ट देवी मानते हैं? तो इसका राइट आंसर त्रिपुर सुंदरी माता। त्रिपुर सुंदरी की 18 हाथों की प्रतिमा है। अगला माता पढ़ते हैं हम रानी सती। इनका वास्तविक नाम नारायणी देवी था। इनके पति का नाम तनधनदास अग्रवाल था। झुंझुनू ने इनका मुख्य मंदिर बना हुआ है। तो हमारा क्वेश्चन बन जाता है हमारे इसमें, रानी सती माता का मंदिर कहाँ पे बना हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा झुंझुनू। में रखना हमको। भादवा अमावस्या को इनका मेला बढ़ता है। इन्हें दादी सती भी कहते हैं। अगली माता पढ़ते हैं हम आवरी माता। निकुम चित्तौड़गढ़ में इनका मुख्य मंदिर है। यहाँ लकवाग्रस्त लोगों का इलाज किया जाता है।
अगला पढ़ते हैं हम महामाया माता। मावली उदयपुर में इनका मंदिर है। शिशु रक्षक लोक देवी है। अगला माता पढ़ते हैं हम बदाना माता। इनका मुख्य मंदिर कोटा में है। यहाँ मूठ लगे व्यक्तियों का इलाज किया जाता है। अगला पढ़ते हैं हम तनोट माता। ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। इनका मुख्य मंदिर तनोट जैसलमेर में है। इन्हें थार की वैष्णो देवी भी कहते हैं। तो हमारा क्वेश्चन बन जाता है, थार की वैष्णो देवी किस माता को कहते हैं? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा तनोट माता। बीएसएफ के जवान इनकी पूजा करते हैं। इन्हें रुमाल की देवी भी कहते हैं। तो हमारा और क्वेश्चन बन जाता है, रुमाल की देवी किस माता को कहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा तनोट माता। अगली माता पढ़ते हैं हम ब्राह्मणी माता। इनका मुख्य मंदिर सोरसन बारह में है। यहाँ देवी की पीठ की पूजा की जाती है। माघ शुक्ल सप्तमी को इनका मेला बढ़ता है, ध्यान में रखना हमको। अगला बंदा है माता जी हमारी छींक माता। इनका मुख्य मंदिर जयपुर में है। माघ शुक्ल सप्तमी को इनका मेला पड़ता है, यह भी ध्यान में रखना है, मोस्ट अति महत्वपूर्ण। अगला माता जी आता है हमारे छींच माता। इनका मुख्य मंदिर बांसवाड़ा में है। तो हमारा क्वेश्चन बन जाता है चीच माता का मंदिर कहाँ पे है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बांसवाड़ा में। अगला है ब्राह्मणी माता। इनका मुख्य मंदिर पल्लू, ये पल्लू आता है हमारा हनु हनुमानगढ़ में, ध्यान में रखना हमको। अगला आता है माता जी केला माता। करौली के यादव राजवंश की कुल देवी है। तो हमारा ये क्वेश्चन बन जाता है इसमें कि करौली के यादव राजवंश की कुल देवी कौन है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा केला देवी। त्रिकुट पहाड़ी पे इनका मंदिर बना हुआ है। चैत शुक्ल अष्टमी को लक्की मेला बढ़ता है। तुम्हारा क्वेश्चन बन जाता है कि लक्की मेला कब भरा जाता है? तो चैत शुक्ल अष्टमी को। इनके भक्त लागुरिया गीत गाते हैं। इन्हें अंजलि माता या भगवान श्री कृष्ण की बहन मानते हैं। इनके मंदिर के सामने बोरा भक्त की छतरी बनी हुई है, जहां तांत्रिक विद्या से बच्चों का इलाज किया जाता है, ध्यान में रखना हमको। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। तो कैसा लगा ये मेरा सेकंड पार्ट दोस्तों? अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कमेंट एंड शेयर जरूर करें।